आज जो हम टॉपिक लेके आ रहे हैं वह बहुत ही हमारी वीवर्स के लिए खास है और आज की वह उस पर्टिकुलिर पॉइंट से काफी जुड़ी भी है तो हम चाहेंगे कि आप उसके अपने विचारों को अच्छे तरीकी से रखे हैं ताकि हमारे जो युवा हैं वो आगे अपने भविश्च को उसमें तलास मि सकें कल हमारा वैलेंटाइन डे मनाया जाने वाला है किस तरह से उसको किस परिक्ष में आप देखते हैं और युवा उससे कैसे सीख ले सकते हैं क्या कर सकते हैं उसमें कि वेलेंटाइन डे ऐसा जो आपसे 15 साल पहले ज्यादा लोग जानते नहीं थे और लगवत 15-20 साल पहले आरचीज और हॉलमार्ग दो कार्ड की कंपनियां थी जिन्हों ने एक तरह से वेलेंटाइन डे मनाने का कार्ड मार्केट में उता रहा था और तब लोगों को ये पता चलाता कि ऐसा कोई दिन भी होता है और वेलेंटाइन डे एक दिन का होता है जब लोग अपने प्यारे या जिनको चाहते हैं उनको गिफ्ट करते हैं उनके बारे में अपना आभ़ार प्रगट करते हैं धीरे-धीरे कार्ड कमपनियां तो खक्म हो गहीं लेकिन उसके के बदले जो मर्टी डेस्टरल कंपनियां थी उनको ये पता चला कि ये बहुत बड़ा मार्केट है उसके बाद हॉलमार्क आया उसके बाद अब तो तरीश्क और कई तरह की जो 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 ब्रांड़ेट जो इनको इस तरह से त्योहार ही तरह बनाती है तो ये वैलेटाइं तो उसमें दापते चले जा रहे हैं तो ये कोई त्योहार नहीं है विदेश में भी जो इसका रूप है या जो इसकी मूल भावना थी वह अपने अभिन मित्र को या जिसके बारे में आपको अच्छा लगता है उनको इस तरह से अपने समर्पण की भावना या उनके बारे में उनको गिफ देनी की बावना है कि आप में अच्छे लगते हैं उसमें उम्र की या संबंधों का ऐसा कुछ विशेस प्रस्ताव नहीं था ले हम इसमें मूल रूप से युवाओं को ही इसमें लिया गया और प्रेम संबंधों का एक तरह से खुला खेल शुरू करवा दिया गया इसमें इस वैलेंटाइन डे के नाम पर तो यह भारतिये संस्रिती की चीज़ नहीं है और इसका विरोध अगर कोई करता है कुड़े तो मनाने वालों के पास भी तर्क है कि अगर मनाते हैं तो क्या है और हमारे हाँ जैसे अगर भारती संस्रिती में देखा जाए तो मात्री दिवस पित्री दिवस और कई ऐसे दिवस हैं जहां हम अपने मित्रों को मिष्टों को यहां तक कि हमारे हाँ तो जो जिनकी मृत्तियो और उनके लिए भी समर्पन हमारे साथ्रों में लिखा गया है तो उसमें कोई एक दिन जब हम अपने मित्रों को याद करें या उनके वो गिफ्ट दें तो यह मार्केटिंग के लावे और ऐसा कुछ नहीं है और अब तो इसे बढ़ाते-बढ़ाते सब्ता भरका भी किया गय जैसे दो-ती दिन पहले देखा मार्केट में के डी बियर लिख रहे थे ठीक है जो लोग इसमें व्यापार में लगे हुए उनकी कमाई होती है लेकिन आप उसको एक तरह से पूरी दरह से हावी हो कि उसको मनाना यह गलत है आपको अगर अच्छा लगता आपको ही मनाए औ आपके प्रिय अभिन इस्त थे उनके प्रती आभार प्रगट करने को ही उन्होंने कहा था इसमें जो एक तरह से एक फ्रेम का या फिर दो दिनों के मिलन का जो चडिया और दिल और जिगर फिट्नी गुर्दा सब मिलने लगते हैं यह गलत है यह बाद में मार्टिंगी चीड़ होती है तो इसमें जैसे आप बाकी जो तेवार है उसमें देखेंगे कि सब्सक्राइब करने का जो प्रयास होता है उसका विरूज हमारी संस्रीटी करती है हमारे लोग करते हैं अगर आपको याद ना हो तो आज से 15 साल पहले मुहर्रम के लिए हैपी मुहर्रम कार्ड भी हॉलमार्क ने छापा था और चिन्दवी में कई दुकानों में यह बेचा गया था और बाद में जब पता चला था कि मुहर्रम जो है यह उदास होने की चीज़ है तो इस तरीके कि मार्गेटिंग बड़ी-बड़ी कंपनिया करती हुए उन्हें मुल वहाओना से कोई मतलब नहीं रहता जैसे अभी कुझी पहले तक दिवाली और छट जो एक सांस्क्रितिक हमारे पूरे भार्किया जन्मानस के लिए चीज़ है और पवित्रता के साथ उसे मना जाता है उसे भी विद्रुप करने की एक शाजीस या यू कहें कि मार्गेटिंग का एक जोड चला हुआ है वो गलत है उसका विरोध होना चाहिए तो जहां तक वेलेंटाइन की बात है तो वेलेंटाइन को और छट और दिवाली को आप एक प्रेट्फॉर्म पे नहीं रह सकते दो लगे कि वो गरवठ है हमारी संस्कृति में ऐसा ऐसा क्या आप ऐसा क्या समझ है नहीं जहां तक स्वामी विवेका नंदी ने भी कहा है कि आप एक हाथ से अपनी संस्कृति को पकड़ें और दूसरे हाथ को खुला रखें ताकि जो भी अच्छी भावना अच्छे वीचार आपके पास आ रहे हैं आप उन्हें ग्रहन करते जाएं यहां वेरेंटाइन मनाने के ऐलेंटाइन डेक पर विरोध से ज्यादा उसके मनाने के तरीक्ते और उस के पीछे की जो भावनाएं होती हैं जो आजकल के युवाँं के अंदर में भरी जाती है ये उसका विरोध होना चाहिए नौरात्र गुजरात में नौरात्र होता है नौ दिन गर्बा किला जाता है लेकिन आज भी नौरात्र के नाम पर जो उश्रिंकलता होती है या जिस तरीके का वहां पर अब एक तरह जो भाव प्रगण हो गया है देवी पूजा के बदले वो जो एक डिसको हो गया है उसका विरोध होना चाहिए हमारी जो संस्रीति है वह हमेशा से साथ्विक और शांथ वातावरण में कवित्रता के साथ बनाने की है वहां कहीं भी हम कुछ रेकलता को बड़ावा देते हैं ना उसके बारे में उसको प्रेश्रे देने की कोशित करत है हम वेलेटाइंड अगर मनाते हैं तो तो अबनाने की जरुत नहीं हमारे अपने तेवार इतने ज्यादा हैं कि सारे नहीं मना सकते और यह डिले धिले खत्म हो रहे हैं जिसका एक पार में सोचना भी वढ़ेगा उसके बारे में कि युवा कापी अच्छे परीके से इसको एकसप्ट कर चुका है अगर आप मतलब आप इस जग़े पर अगर दिखेंगे तो आपको मार्केट भी दिखेगा मार्केट में आपको आज आही भी दिखेगी तो के वल हम यह सबजें कि के वल यह दिरोद है इसलिए हम यह दो कि यह इंपॉर्टन तो नहीं हो चाहिए सवाल में ही आपका जवाब आया क्योंकि संस्कृति का नहीं है इसलिए हमें विरोद करना है मार्केट में जो युवाओं को अच्छा लगता है वो तो कई चीज अच्छी लगती है अभी शुशान केस हुआ है और उसमें जिस तर कि युवाओं को आप किस आधार पर किस और ले जा रहे हैं या अपनी संस्कृति से विबुक कर रहे हैं इस पर भी बहुत बड़ी ध्यान है और वेलेंटाइन डे का विरोद नहीं है वेलेंटाइन डे के पीछे की जो भावना है जो बनाई गई या जिस तरीके से वो बन smith करते हैं वेल्एटाइन डें तो यह उसका एक मूल उदेश होना चाहिए लेकिन दो युवाद पार्क में दाई के पीछे की मिले यहाड़ी के सब्राइब ना कहता है और यह वह oscillator की क्या स journals मेंही Human difetow इनकी बातों को समझ सकेंगे और उनसे जो भी प्रेरणा लेनी वाली बात हैं वो ज़रूर प्रेरित होंगे नेक्स एपिसोड में फिस्त मुलाकात करेंगे कैमरामैन विनीता तीवारी के साथ मैं विकाष मिश्रा देवी एटी तन्यों बादो